हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। मैं हूं उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूं एकदम ठंडा ठंडा मार्केट जैसा गन्ने के रस की रेसिपी, जो कि मैंने बनाया है बिना गन्ने के और वो भी कुछ ही मिनटों में। और जब आप इस रस को पियेंगे तो आप कह नहीं पाएंगे कि ये जो गन्ने का रस है वो बिना गन्ने के बना हुआ है। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो ये गन्ने का रस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है थ्री फोर्थ कप के जितना गुड़, या फिर वजन में देखिए तो ये सौ ग्राम गुड़ है, जिसको मैंने चाकू से बारीक बारीक काट लिया है। अब हम इसे एक मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे और इसमें एक कप माने कि 240 ml पानी हम इसमें डाल देंगे। 100 ग्राम गुड़ के लिए 250 ml पानी आप इसमें डाल लें। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी आप ठंडा या फिर रेगुलर कैसा भी ले सकते हैं। अगर आप ठंडा पानी लेते हैं तो गुड़ को घुलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आप इसको 30 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ दें भिगा के, तो गुड़ इसमें आराम से पिघल जाएगा। लेकिन यहाँ पे मैंने सादा पानी लिया है तो गुड़ इसमें अच्छे से घुल जाता है इसी तरह हिलाने से ही। तो यहाँ पे देखिए मैंने मिला मिला के इस गुड़ को अच्छे से घोल लिया है। अब ये जो हमने गुड़ का पानी बनाया है इसे हम एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और थोड़ी मोड़ी जो ये गुठलियाँ रह गई हैं नीचे गुड़ की, इसको भी इसमें डाल लेंगे। साथ ही यहाँ पे मैंने 15 से 20 पुदीना की पत्तियाँ ली है, ये डाल देंगे इसमें। पुदीने की पत्तियाँ इसमें ज़रूर डालें, इसको स्किप ना करें। और साथ ही यहाँ पे मैंने एक छोटा सा आधा इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, जिसको इस तरह से छोटा छोटा एकदम बारीक बारीक काट के हम इसमें डाल देंगे। साथ ही यहाँ पे मैंने दो नींबू लिए हैं, जिसमें से हम डेढ़ नींबू का रस इसमें डालेंगे। इसमें हमारे टोटल छोटे वाले तीन ग्लास और बड़े वाले दो ग्लास बनेंगे। मतलब जो हम मार्केट में दस दस रुपए वाले पीते हैं ना, वो तो इसमें तीन बन जाएंगे, और अगर आप बड़ा वाला पीना चाहते हैं तो दो ग्लास बनेंगे इसमें। तो एक ग्लास के लिए हम यहाँ पे एक आधा नींबू डाल रहे हैं, तो मैंने टोटल यहाँ पे डेढ़ नींबू डाला है। अगर आप ज़्यादा गुड़ का बना रहे हैं तो आप नींबू इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं। साथ ही हम यहाँ पे डाल देंगे आधा छोटा चम्मच के जितना काला नमक। बस इसके अलावा इसमें कुछ नहीं डालना है। आप चाहें तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्सी में एक बार चला लेंगे, जिससे सारी चीज़ें अच्छे से पिस जाएंगी। मतलब कि हमें इन सारी चीज़ों की एक चटनी जैसी बना लेनी है। तो मैंने यहाँ पे इन सारी चीज़ों को मिक्सी में चला लिया है और ये देखिए हमारा एक घोल बन के तैयार हो गया है। अब हम इसमें कम से कम एक कप के जितनी आइस क्यूब डाल देंगे। एक कप के जितना मतलब कि 10 से 12 आपको आइस क्यूब इसमें डालनी है। और आइस क्यूब डालने के बाद फिर से आपको मिक्सी को चला लेना है दो से तीन मिनट के लिए। 10 से 15 आइस क्यूब इसमें ज़रूर डालें, उसे बिल्कुल भी ना स्किप करें। और यहाँ पे देखिए मैंने जिस ग्लासेस में इसको सर्व करना तो उसमें भी मैंने पहले थोड़े से आइस क्यूब डाल दिए हैं और ये हमारा ठंडा ठंडा गन्ने का रस बन के तैयार हो गया है। जब आप इस शरबत को पियेंगे ना तो आप कह नहीं पाएंगे कि ये जो रस है वो आपने बिना गन्ने के बनाया है। अगर आप किसी को भी पिलाते हैं ना ये रस तो कोई नहीं भी बता पाएगा कि ये रस आपने बिना गन्ने के बनाया है। सब कोई सोचेगा कि ये आपने गन्ना घर में लाके पीस के और इतनी मेहनत करके बनाया हुआ है। और देखा आपने कैसे कुछ ही मिनटों में ये ठंडा ठंडा एकदम बाजार जैसा गन्ने का रस आप घर में ही बना के तैयार कर सकते हैं। जब आप इसे बनाएंगे और पियेंगे ना तब आपको पता चलेगा कि ये एकदम गन्ने के रस जैसा ही लगता है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद आपको रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। और इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इस गन्ने के रस की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you.